ओम नमः। नए साल की आपको शुभकामना और मेरा आशीर्वाद। नए साल में हर भक्त, हर इंसान ये चाहता है कि वो अपने जीवन में विकास करे और आगे बढ़े। दीपावली नए साल के पहले दिन लोग ये चाहते हैं कि ये साल यानी कि नया साल पिछले साल से भी बहुत ही उम्दा और अच्छा हो और जिसका बुरा पसार हुआ है वो बुराइयाँ ये नए साल में ना आए। तो इसलिए मैं आपको मंत्र शक्तिपात देने जा रहा हूँ। इसे नए साल में दिन में दो बार सुन लीजिए, उसके बाद रोजाना एक बार सुनिए। यह मंत्र शक्तिपात आपके जीवन की कामना, इच्छाओं को पूरा करेगा। आप जिस दिशा में आगे बढ़ना चाहते हैं उस दिशा में आपको ले जाएगा। तो आइए इस मंत्र शक्तिपात को सुने। ओम कुबेरामः वदम कुबेराम वदम सिद्धा नमः। ओम श्री क्षेत्रपाल वीराय रक्षाय वादमः नमः। ओमामः विन्दमः क्षेत्रपाल वीराय रक्षाय नमः। ओम प्रजमः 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 सिद्धा क्षेत्रपाल वीराय नमः। ओम त्रशम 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 क्षेत्रपाल वीराय नमः। रक्षामिहं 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 वदम रक्षामिहं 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 वदम वादित्यानि नमः। ओम नमः। नए साल के इस पावन अवसर पर मैं आपको दो चीजें कहना चाहूँगा। पहली, Omkar धाम तीर्थ में नए साल में श्री क्षेत्रपाल वीर के दर्शन को जरूर पधारे। श्री क्षेत्रपाल वीर की ऊर्जा और आशीर्वाद से आपका नया साल बहुत ही उम्दा और बढ़िया पसार होगा, ऐसा मैं दावे से कह सकता हूँ, क्योंकि बहुत से लोगों ने क्षेत्रपाल वीर के चमत्कार को इस साल में देखा है। इसलिए आप भी अपने जीवन में बदलाव, एक अच्छाई और पूरा साल बढ़िया जाए, इसके लिए श्री क्षेत्रपाल वीर के दर्शन को पधारे। नंबर दो, Omkar Chalisa लेखन और Omkar Chalisa का पठन नित्य करेंगे, ऐसा संकल्प नए साल में करें, क्योंकि Omkar Chalisa वो जहाज है जिस पर बैठकर आप पूरे जीवन की नैया को तैरा सकते हैं। पूरे साल विपदा मुसीबतों से आपको Omkar Chalisa का लेखन और पठन दूर रखेगा और यही आप चाहते हैं। घर बैठे आपको गंगोत्री मिल रही है, घर बैठे आपको स्वयं शिव मिल रहे हैं, घर बैठे स्वयं आपको Omkar की दिव्य ऊर्जा मिल रही है। तो Omkar Chalisa का लेखन, पठन और वही गंगोत्री, वही शिव और वही Omkar की दिव्य ऊर्जा है, उसे रोज लिखे और रोज पठन करे। रोजाना एक भी लाइन लिखेंगे, एक भी चौपाई लिखेंगे तो भी फलदायी होगा। पूरी Omkar Chalisa ना लिख पाए तो कम से कम एक चौपाई अवश्य लिखे।
Omkar का दिव्य चैतन्य और आशीर्वाद आप पर बना रहे और Omkar Chalisa युगों युगों तक भक्तों के लिए एक रामबाण ब्रह्मास्त्र बने, ऐसी मैं Omkar के दिव्य चैतन्य से कामना और प्रार्थना करता हूँ। ओम नमः, ओम नमः, ओम नमः।